शूटिंग नर्क में भी होगी तो नर्क में भी चले जाएंगे।
गोलमाल और धमाल जैसी फिल्मों से लोगों को गुदगुदाने वाले हास्य कलाकार बॉलीवुड के एक्टर संजय मिश्रा लखनऊ पहुंचे और उन्होंने Local18 से खूब सारी बातें की। इस दौरान उन्होंने भारत और मालदीव पर भी अपनी राय रखी। सुनिए क्या कहा।
वाले संजय मिश्रा जी आज नवाबों के शहर लखनऊ में है और इस समय News18 के साथ मौजूद हैं। आइए सर से बात करते हैं कि आज यहाँ पर वो अंतिम फांसी अपने आने वाली फिल्म के लिए आए हैं, इससे क्या उम्मीद है और किस तरह की फिल्म है?
कि एक रिश्ते वाली फिल्म है, हस्बैंड वाइफ बच्चे, और नाम है अंतिम फांसी। तो इमोशनल फिल्म होगी, भावनात्मक फिल्म होगी, और उम्मीद है ऐसी फिल्मों से, हर काम से आपको अपनी एक उम्मीद रहती है, अगर अच्छे से बन जाए और आ जाए तो बस मज़ा आ जाता है। तो उम्मीद भी है। दस दिन बाद से शूटिंग शुरू करेंगे, दस पंद्रह दिन बाद से इसी शहर लखनऊ में, आपके नवाबों के शहर। तो लेकिन नवाब वाली फिल्म नहीं है, बहुत इमोशनल ड्रामा है।
जी सर, आ, मेरा आपसे एक सवाल, हमने हमेशा आपको हंसते हंसाते हुए देखा है, लोग आपको उसी कैरेक्टर में पसंद करते हैं, लेकिन आपने सडनली अब चेंज किया है, तो ये वक्त की डिमांड के अनुसार या आप खुद चाहते हैं कुछ अलग रोल करें?
नहीं, हर कोई चाहेगा कि हर तरह तरह के रोल करें जिसमें मैं ऑडियंस को हंसा भी सकूं, ऑडियंस को रुला भी सकूं। हाँ,
तो सर अगले यानी तीस दिन लखनऊ में ही रहने वाले हैं आप?
अगले नहीं, मतलब आने वाले दस दिनों बाद हम लखनऊ में ही रहेंगे। ठंडे का मज़ा लेंगे।
तो सर इस दौरान सर इस दौरान लखनऊ की कौन-कौन सी डिश ट्राई करना चाहेंगे, कौन सी आपकी फेवरेट है?
अभी तो मटर बहुत अच्छा चल रहा है मार्केट में, सस्ता भी है मटर, तीस रुपये है शायद, मम्मी बता रही थी। तो यही सब करेंगे। निमोना वमोना, निमोना खाया कभी?
हाँ सर।
हाँ बस, तो निमोना होगा, निमोना बनेगा। हाँ,
आ, सर मेरा आपसे एक आखिरी सवाल है, क्या आपकी भी लक्षद्वीप या मालदीव जाने की कोई इरादा है कुछ ऐसा?
फिलहाल तो काम करने का इरादा है, अगर शूटिंग नर्क में भी होगी तो नर्क में भी चले जाएंगे, मालदीव में होगी मालदीव चले जाएंगे। हमको तो बस बताया जाता है कि ये लोकेशन है, यहाँ पर आइए।
ओके सर, आप मलिहाबाद भी जाएंगे तो मलिहाबाद के आम उस समय तक अभी तो बौर आए हुए सर।
पता नहीं, अभी तो मेरा लक खराब है, मैं कभी भी मलिहाबाद आम के सीजन में नहीं आ पाता हूँ। मैं एक बार आ भी गया था तो बस एक महीने बाद आने वाला है, इस तरह की कुछ। हाँ देखिए, अगर आ गया तो लास्ट टाइम आम के टाइम पे ही थे, लेकिन बस अभी पंद्रह बीस दिन बाद पकेगा, इस टाइप का था।
तो सर हम ये कह सकते हैं कि आने वाली आपकी फिल्म के लिए सब लोग वेट करें, और सर दर्शकों के लिए कुछ बोल दीजिए इस फिल्म को लेकर के।
आ, अच्छी इमोशनल कहानी है, फैमिली के साथ देखने वाली कहानी है, देखिएगा ज़रूर।
लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, Local18।